नमस्कार साथियों आज आएक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार PBR स्टेडी में आप देख रहे हैं क्लास 10th NCRT Math 10th की परिच्छा देने वालों के लिए भी और Math सीखने वालों के लिए भी ये क्लास पूरुरता हिंदी मीडियम में होगी इंग Q3 तक हम लोग पहुंच चुके हैं और Q3 का हम लोग Q1 पहला करेंगे ओके चलिए Solve the following pair of linear equation by the substitution and cross multiplication method कहने का मतलब ये है कि दिये गए समीकरणों को परतियस्थापन और तिर्शागुड़ा वाला जो विधी होता है क्या बोलते हैं cross multiple दोनों method से हल करिए तो पहले हम परतियस्थापन करेंगे यानि कि substitution वाला करेंगे चलिए यहां से x का मान निकाल लो second question से तो साथियों ये 3 x बराबर अकर 2 y उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा तो 2 y उधर जाएगा तो 4 पहले से है ये 2 y इतना हो जाएगा है ना और ये 3 इधर नीचे चला जाएगा तो 3 हो जाएगा ये समीकरण 3 बन गया देखो ये 0 level मैथ नहीं है ये 10th की high school की मैथ है अगर basic नहीं आता तो number पर संपर्क करिए और ये समझीए कि क्यों हो गया कैसे हो गया इसको 5 लाइन में बताएंगे ठीक ना चलिए तो ये हो गया इतना आगे देखना अब यहां पर लिखो यक्स का मान मान समीकरण एक में रखने पर याद रहे 2 में न रखना क्योंकि 2 से ही इसको हम निकाले हैं तो समीकरण 1 है 8 यक्स की जगा पर ये पूरा जंजाल रख दो 4 माइनस 2 आई बटा 3 और धान ये 5 वाई और इक्वल क्या है 9 ठीक ना यही तो है कोई और मुसीबत तो नहीं न चलो आगे हल कर लेते हैं यार नीचे तो कोई दिक्कत नहीं दिखने में नहीं अब इसका अंदर में गुड़ा करोगे साथियों तो क्या हो जाएगा ये आप जानते हो आठ चोग ये 32 हो जाएगा और ये माइनस 8 दून 16 वाई और नीचे 3 है तो 3 ही रहेगा और क्या होगा ये प्लस का जो 5 वाई है ये प्लस 5 वाई याद रखना ये बीचो बीच में प्लस लगाना यार नहीं तो गड़ बढ़ा ये यहां पर प्लस लगाना और फिर बराबर कितना है नो क्योंकि इसका बराबर का हिस्यदार है अब इसके नीचे एक लिख लो हल करो इसको आपस में इनका दोनों का LCM लोगे तीन आएगा भाग हल करना आपको आता होगा ना मतलब अभी देखना यह हो जाएगा 32 माइनस 16 और यह धन का जब तीन से भाग करोगे तीन में तो एक आएगा यानि एक से इसमें गुड़ा करोगे इसमें कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन जब एक से भाग करोगे तीन में तो तीन आएगा और तीन से पांच में गुड लोगे तो यह 32 माइनस का यह साथी जब घड जायागा ना यार तो क्या हो जाएगा मालूम है अरे 15 16 घटेगा तो माइनस को य आएगा और यह बटा लोग फटाफट निकाल लिया करो इसके नीचे एक लिख लो क्रास मल्टीपल कर लो यार यह नीचे देखना आप पहले इतना यहां किया फिर वहां इतना किया और फिर यहां आ गए तो यह नीचे देखना लाइन की नीचे 32-y बराबर 27 तो माइनस का y बराबर क्या हो जाएगा 27-32 तो माइनस का y बराबर माइनस का 5 यनि की y बराबर 5 y की बेलू आ गई 5 नोट कर लो इतना ठीक न अब क्या करोगे अब फिर इधर साइड आ जाएंगे देखिए अगर नहीं लिख पा रहे न तो वीडियो को रोक रोक करके लिखें और हाँ अगर डेली रेगुलर क्लास देखना है तो उपर देखो लिखा है न PBR Study 3.0 चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि ये क्लास 10 वाली न PBR Study चैनल नमबर 3 पर ही चलती है इस चैनल पर प्रयाग राजवाले पर बहुत कम चलती है तो उसी पर आप लोग पूरा देखो लेकिन इस चैनल को ऐसे सर्च करना PBR Study 3.0 रसमलों लगा के 0 लगाना भोता है न किपेड़ में अब लिख लो वाई का मान समी करण एक में रखने पर समी करण एक है 8 यक्स धन 5 वाई बराबर 9 तो 8 यक्स धन 5 गुड़ा 5 बराबर 9 तो 8 यक्स धन 25 बराबर 9 तो ये 8 यक्स बराबर 9 माइनस 25 तो यक्स बराबर 16 चार बीस हाँ 16 बटाट यानि कि कहने का ये मतलब हुआ कि यक्स बराबर माइनस का दो आ रहा है देखो माइनस में आएगा भी कि नहीं आ रहे है सुरू से अगर हम देखें वैसे तो सही लग रहा है ठीक है, ओके राइट है चलो नोट कर लो नोट कर लो जल्दी से हो गया इतना इसको जल्दी से चापो फटा फट और नहीं चाप पा रहे है तो वीडियो को रोग करके रखो ठीक ना रोग करके रखो और फिर चापना बाद में अब लिखो यह हो गया ना ओके है ना एकदम मस्ट लिख लिए ना चलिए अब लिखिए क्रास मल्टिपिलिकेशन मेथरड से चाहे इसको अगर आप इंग्लिस में लिखना चाहते हो तो इंग्लिस में लिख लो नीचे लिख लो हैंस एक्स इक्वाल माइनस टू और वा इक्वाल फाइफ देखिए साथी हो इसमें सूत्र याद करना बहुत बड़ लेकिन याद नहीं होता है उसको याद करने का असान तरीका मैं आपको बता दूं देखो इसमें खेला कुल मिला के क्या होता है एबी और सी का होता है एबी सी का खेला होता है तो इसमें करते क्या है ना मां स्वाथियों इसमें पहले बी और सी का रहता है एक्स वाले में क् से इसका खेल शुरू होता है B1 C2 माइनस अगर इसमें B1 है तो इसमें B2 हो जाएगा यह C2 था उसमें C1 हो जाएगा तो यह हो जाता है B2 C1 कितना आसान है ना और Y बराबर यह याद रखना पहले में B C रहेगा दूसरे में C A रहेगा तो वैसे इसमें हो जाएगा C और A रहेगा यानि कि C1 और A2 माइनस फिर A1 और C2 और जो इधर होता इसमें A और B रहेगा A और B रहेगा मतलब A1 B2 माइनस B1 A2 बस इसी में मान रखने हैं लेकिन आप कहोगे कि यह मान आएंगे कहां से कैसे मिलेंगे तो भाई इसका तोलना कर लो ना A1 X प्लस B1 Y प्लस C1 इक्वल 0 वाले से तो तुल ना कर लो A1 B1 C2 A B2 सब निकाल लो मान एक तरफ से तो इसका मान हम यहां निकलवा नहीं रहें आप कहीं से भी निकाल सकते हो देखो मैं इधर साइड में कर दे रहा हूं चलो यह जरूरी नहीं कि आप इसको एक्जाम में लिखो यह मान निकाल करके दिखाओ कोई जरूरत नहीं है इसको आप रफकार में भी करके यहां रख सकते हो तो यहां पर देखो ज़्यदा डिस्क्राइब नहीं करना A1 कमान 8 और B1 कमान 5 और C1 कमान माइनस करना हो नहीं समझ में आएगा बताना A2 कमान 3 B2 कमान 2 और C2 कमान माइनस का 4 ठीक ना रख तो सभी को फटा-फट इसी मिला के डखेल दो हो जाएंगे अब यह मान हम रखेंगे लेकिन कहां रखें मुसीबत यह है चूंकि यहां पर जगा तो है नहीं तो यह साइड में मैं थोड़ा फट जगा बनाता हूँ देखो दिख तो रहा है ना पूरा चलो बहुत अच्छे तो साथियों यहां पर हम इन मानों को रखने की कोशिस करेंगे देखना पूरा क्या खेल होता है यह पूरा उधर मान रखेंगे यक्स अपान देखना यक्स अपान बीवन क्या यहां से देखना पांच है चलो रखी देते हैं क्या है राइह मान रखने में टाइम लगेगा फ यह यह देख उफ माइनस कचार है यह हो गया इतना यह अभी इतने का मान हुआ B1 C2 का माइनस का चिन लगाओ बीच में देखो समझाने में टाइम लगेगा B2 C1 B2 कमान देखो 2 है वहाँ और C1 कमान क्या है माइनस 9 है यानि कि 2 गुड़ा माइनस का 9 ये अभी एक मुसीबत दूर हुई अभी एक और भी है Y वाले में आजाओ C1 A2 C1 कमान देखो माइनस 9 है A2 कमान 3 है तो ये हो जाएगा Y अपान C1 A2 C1 माइनस करना हो और A2 3 और फिर बीच में माइनस था माइनस A1 C2 तो A1 C2 रख दो क्या हो जाएगा A1 C2 या फिर इसे C2 A1 कर सकते हो मतलब वही हुआ खुल मिला करके ठीक ना कोई उसमें इदर उदर नहीं करना है तो A1 कमान क्या है 8 है ना C2 कमान क्या है माइनस का 4 है तो ये 8 गुड़ा माइनस का 4 अगर इसको माइनस का 4 गुड़ा 8 करोगे तब भी वही आएगा और बराबर देखो तो जगा नहीं बच रहे यार उधर साइड में यह तो उधर जगा नहीं बच रहे बड़ा लोचा हो जा रहा है देखे साथिकों एक बात बहुत ध्यान से समझना वो यह है कि जो 1 अपान A1 B2 और B1 A2 था इसका मान रखने के लिए उधर साइड में इधर जगा नहीं बोर्ड खतम हो जा रहा ना तो इसलिए हम इसको आगे लिख दे रहें नीचे बाकी आपके कापी में जगा होगी तो पहले इसको लिखना फिर बराबर इसको लिखना फिर यह नीचे वाला इसी के बराबर में लिखना आगे लिखना नीचे मत लिखना ठीक ना बराबर में लिखना अब क्या करेंगे ह हल करेंगे हम उसको इधर साइड में लाकर के ध्यान से देखना आपके मंद में बहुत सारे ख्याल आ रहे होंगे कि यह इतना बड़ा बड़ा बन जा रहा है यह कैसे होगा लेकिन अगर आप 10 में अच्छे से पढ़े हो मेहनत कियो तो बहुत आसान है यार यह और हां बेसिक कांसेप्ट आप सीखिए चाहा जैसे भी सीखिए क्योंकि बेसिक कांसेप्ट अगर नहीं आएगा तो फिर इसमें मुस्कित आएगी हम चलो हल करेंगे गुड़ा करोगे तो 20 हो जाएगा तो यह हो जाएगा यक्स अपान माइनस कब 20 और फिर माइनस का चिन है और दूइन 30 और वह प्लस हो जाएगा यानि माइनस का 27 प्लस 32 देखो यहां जगा बन जा रही क्योंकि छोटा हो जा रहा है इसको करोगे आट दूना 16 और पांचतियां 15 तो यह 16 माइनस 15 हैना कितना आसान निकाल लो आगे हल कर लो एक लाइन और यहां रो लगा लो यह हो जाएगा य यक्स और वाई के मान निकालने हैं करोगे क्या वही करेंगे जो अभी तक करते आये हैं एक बार इसको सी के बराबर कर लो ए वाले को और एक बार एक बी के बराबर कर लो तो चलिए कर लेते हैं इसमें क्या जाता हमारा है ना अनसरी तो लाना है तो एक बार पहले वाला त दूसरे के बराबर कर लो चलिए ओके तो यक्स अपान माइनस का टू इक्वल वन अपान वन यक्स कमान माइनस दो आ गया ठीक एक बार इन दोनों को बराबर कर लो आपस में फिर क्या होंगे लेकिन मज़ा नहीं आएगा इस तरह से नहीं आएगा आप ये बराबर करोगे ठीक ना वाई बटा पांच बराबर वन अपान वन समझ गये ना तीनों आपस में बराबर हैं तो आप इसको इसके बराबर कर सकते हो इसको इसके बराबर कर सकते हो इसको इसके बराबर भी कर सक लेकिन इस तरह मान नहीं आएगा तो यहां से वाई कमान के आएगा पांच इस तरह से आपने देखा यक्स कमान माइनस दो आया था सब्स्ट्यूशन में भी आया क्रास मल्टिफिलिकेशन में भी वही आया है ना तो आप पूरा समझ गये होंगे साथियों अगर कोई कन्फ्यूजन हुई तो निसंग कोज बताना कुष्टन नंबर पहला देखना लिखा हुआ है निमने समीकरणों को के यूगम को रैखिक समीकरण में बदल करके और इनको हल कीजिए देखिए आपके अगर इंगलिस मीडियम के बुक है तो उसमें इंगलिस में लिखा होगा इक्वैसन दोनों में सेम तुसेम होगा मिला लो है ना इसमें अगर वन अपांट ट्वियक्स है तो उसमें भी होगा तो इसको साथियों कहरा कि रैखिक समीकरण में बना लो उसके बाद हल करके दिखाओ तो चलो मैं बना लेता हूं इसके आगे स्टप देखना यह तो एक क्वैसन दिया है इसको हम क्रास मल्टीपल करेंगे है ना यह तो हम कर सकते हैं लेकिन थोड़ा बड़ा हो जाएगा इस तरह से और आपको गड़बड हो जाएगा फिर इसलिए आसान तरीका यह है साथियों कि जैसे बात समझो वन अपांट टू एक्स लिखा है ना तो इस क्या वन अपांट याक्स की जगा पर कुछ भी मान लो क्यों मान लो अगर मैं इसको मान लेता हूं तो क्या हो जाएग यह आन दे ना 1 upon x की जगह पर मैं P मान रहा हूं याद रखना तो साथियों यह 1 upon 2 into क्या हो जाएगा P समझ रहो कि नहीं समझ रहो ना 1 upon x की जगह पर मैंने P मान लिया तो यह 1 upon x की जगह पर P हो जाएगा तो इतना हो जाएगा और final में multiple करोगे तो P upon 2 मिलेगा क्या मिलेगा P बटे 2 तो इसी तरह से हम इसको आगे हल करेंगे आप समझ गये होंगे कि 1 upon 2 x की जगा पर हम लिख सकते हैं अभी ऐसे तो नहीं लिख सकते हैं एक system से करेंगे तो लिख सकते हैं तो मैं नीचे हल करता हूं अभी ध्यान देना नीचे हल करता हूं वहार है रहे तो हिंदी में लिखोगे तो माना लिखोगे इंगलीज में लिखोगे लेट लिखना लेट ठीक है माना 1 upon x बराबर P तथा 1 upon y call Q ठीक है चलो बट इनको इसमाल में मानो चाहें capital में मानो चलो capital हमें रहने दो तो साथियों पहले समी करण के recording हम चलेंगे तो 1 upon x की जगह पर जब P मानोगे तो हमें P upon 2 मिलेगा क्या मिलेगा P upon 2 और प्लस जब 1 upon y की जगह पर Q मानोगे तो बस वही Q upon 3 मिलेगा और बराबर जो 2 था वो ऐसे ही रहेगा तो यह समी करण नंबर क्या है अब एक मान लो ऐसे भी पहले एक था समी करण 2 से चलो ले चलते हैं देखो क्या होता है ध्यान से लिखना अगर आप board की पर इच्छा देंगे तो पहले इसको ऐसे लिख डालो पूरा फिर इधर लिखना दूसरा अब दूसरे ही question में आ जाओ इसमें वाना पान यक्स की जगाओ पर मैंने क्या माना है पी माना है तो सिंपल सी बात है समी करण 2 से यह पर चाहे लिख लो नहीं तो कुछ मत लिखो रहने दो इसको लिखने के बाद दूसरा लिखो इसमें जब मानोगे तो यह पी बटा 3 हो जाएगा और प्लस यह क्यू बटा 2 हो जाएगा बराबर 13 बटा 6 हो जाएगा इतना बात समझ में आई इसको समी करण 2 बना लो क्या हो गए यह समी करण नमबर तो लेकिन अभी यह दोनों समी करण हाल होंगे और हाल होंगे तो थोड़ा आपके लिए और भी इजी बन जाएंगे उनको भी देखना कैसे होंगे ध्यान देना अब इनको आप क्रास मल्टीपल करोगे क्या करोगे क्रास मल्टीपल करोगे तो देखना क्या होंगे गौर करना साथियों अगर इसमें आप ध्यान दो तो दोनों में 6 हो रहा है, दोनों में 6 हो रहा है ना, लेकिन इनका हम हारोगरा कुछ बराबर करेंगे, नीचे कहां तक है, नीचे तो अभी एक लाइन और दीखेगा ना, चलो एक लाइन और दीखेगा, इसको आप कर सकते हो, 3P, क्या वारा हो जाएगा नई समझ में आएगा तो बताना ठीक यह आपका एक समानी कोईसन बन गया इसमें करोगे तो यह आपका टू पी धान ये तीन क्यू और बराबर ध्यान देना ये तीन दूरा छे और ये भी तो नहीं नजार साथ बटा छे इसको क्या करोगे अप बालू मैं इसको हमें काम कर सकते हैं नीचे छे ऐसे लिख लें ठीक ना ये तीन दूरा छे लसी हम लोगे और ये तेरा बटे छे कुछ समझ में आया यहां से आप छे से चे काट सकते हो तो ये टू पी धान तीन क्यू बराबर आएगा तेरा ये समीकरन दूसरा है ये दोनों समीकरन आपके अच्छे रूप में आ गए एक सिंपल रूप में आ गए ना बस इनी दोनों समीकरनों को हल करना है वैसे आप एक काम करो अगर फाइनल समीकरन इनको बनाओ तो जाद आच्छा रहेगा तूपी धन तीन क्यू माइनस तेरा बराबर जीरो इसे समीकरन दो लिखो और यह बारा इधर साइड भेज लो नीचे दिख रहा है कि नहीं नहीं दिख रहा तभी मैं दिखा दूँगा परिसान मत होना ठीक न अट्टो यह दर को बेज लोगे तो यह समीकरन का एक नया रूप बन जाएगा तो दोनों समीकरन को मैं उधर साइड में लिखके दिखा द 3P .Q-12, 0 , बना लो और यह 2P . ein teneq , बना लो बना लो बस यह सबसे आसान है देखे केवल इसको हलका सा काटना था कर लिए ना पढ़ते समय पहले आप रफकार में किया करो समझने की कोशिश करो बस पहला इसट अप होंगया दूसरा हो अब तीसरा इस्टेफ दिख रहा है ना दोनों समीकरणों को कहना आप हल कीचिए अभी तक हम समीकरण बना रहे थे तो साथियों हल कर लेंगे हल करने में कौन बड़ी बात है है ना क्या करना है चलिए इनको बिलोपन बिधी से कर देते हैं समीकरण एक में दो से गुड़ा क तीन से गुड़ा करने पर तो चलो कर लो एक में दो से तो दो त्याहिए छे फी धन दो दूना चार क्यू माइनस बारा दूना चौविस पराबर जीरो समीकरण दो में तीन से कर लो तो तीन दूना चे छे पी धन तीन से हो रहा है ना तो तीन तरीका नौ क्यू माइनस तेरह तियाह उन्तालिस बराबर जीरो आप सभी जानते हो भी लोपन बिधी से हल कियो एक क्वेसन ना बहुत पहले से पढ़ते आए हो तो क्या होगा खल कर लो यार यह चिन बदल जाएगा कट जाएगा यह चिन बदलेगा तो प्लस माइनस यह माइनस का पांच क्यू आएगा और यह देखो चिन बदलेगा तो यह plus का 5 और यह 15 आएगा बराबर 0 इस तरह से आपका Q बराबर आएगा minus 15 बटा minus का 5 यानि Q बराबर आएगा 3 कितना आएगा Q कमान 3 आएगा इतना लिख लो जल्दी से इतना लिख लिया ना बहुत अच्छे very good देखना अब इसको में मिटा दे रहा हूं इधर साइड में मिटा दू ना ठीक है पहला इस्टेप फिर दूसरा इस्टेप फिर तीसरा इस्टेप आप चौथे इस्टेप में इधर आना तो अब जो Q कमान आया है, जैसे आप अभी थक करते आयो सिम्पल वाला, वैसे ही आप वो Q कमान ले जाकर के, जो फाइनल में समी करण बने थे, उसमें से किसी में भी रख दो, तो चलो मैं पहले में रख लेता हूँ, Q कमान, लिखो चोथे इस्टब में, Q कमान समी करण एक में रखने पर, तो समी करण एक हमारे पास क्या है, वो साइड में बना था जो यार, उपर न ये, 3P धन 2Q, 3P धन 2Q, माइनस 12 बराबर 0, पी कमान क्या रखना है, Q कमान रखना 3, तो 3P धन 2, गुड़ा 3, माइनस 12 बराबर 0, तो ये 3P धन 6, माइनस 12 बराबर 0, साथे इस तरह से जब इसको हल करोगी है, माइनस घड़ जाएगा, तो 3P माइनस का 6, बराबर 0 आएगा, इसलिए पी बराबर 6, उतर जाएगा, पलस हो जाएगा, बटा 3, तो पी बराबर आएगा 2, देखो, पी कमान 2 आगया, Q कमान 3 आगया, अब फाइनल आंसर की बारी इसमें देखना, चलो नहीं लिख पाया हो तो थोड़ा सा वीडियो को पीछे करके इसको लिख लेना फिर, चलो ठीक है, फाइनल आंसर देखो, देखिए हमने P और Q के मान कुछ और मान करके रखा था ना, सुरू सुरू में लिखा था माना P बराबर, माना Q बराबर, माना मान रखने पर, ऐसे लिख दो मान रखने पर वास्तविक जाने दो नहीं, मान रखने पर, पी और Q का मान रखने पर, तो साति ह slope पी बराबर 2 है, वनपान यक्स बराबर 2 हो जाएगा, जब यहां से यक्स का वैलू निकालो गई, तो 1 आपान 2 आएगा, ठीक, Q का मान रख तो जो Q बराबर 3 है, हमने इसकी जगा पर Y बाना था, बराबर 3, तो Y बराबर 1 बटा 3 आएगा, ये आंसर हो गया final, ये right answer हो गया final, समझ गया ना, फाइला इस्टेप लगाया था, फिर दूसरा लगाया, फिर टीफरा लगाया, उसके बाद चौथा लगाया था, और ये पा पर नई सब्सक्राइब के तो तुरंद कर लेना, क्योंकि ये सारी कलासे आपको PBRA Study 3.0 चैनल पर ही मिलती है, चल्दी करो हो गया तो आगे चले, उपर देखो चैनल का नाम लिखा है exercise के आगे, यही चैनल है, इसी पर सारी कलास होती है, साथियो देखो, देखो second equation बहुत आसान है, इसी में का दूसरा पार्ट है, यह कुछ अंडरूट में हैं लेकिन बहुत आसान है, वह अनपान रूट X की जगा पर पी मान लेना, वह अनपान रूट Y की जगा पर क्यों मान लेना, तो इस तरह से आपका जो पहला समीकरण बनेगा, पी मानोगे तो यह 2P धन, समीकरण 3Q बराबर 2 बन जाएगा, समीकरण 1, और दूसरा समीकरण आपका बनेगा, इस से वो बनेगा 4P-9Q और बराबर का मानोच सब्सक्राइद 1, यह बनेगा, इसमें से आप 2 को इधर ले आओगे, यह बन जाएगा 2P-3Q मानस का 2 बराबर 0 लिए फाइनल में समीकरण या किसको लिए से इसको भी लिख सकते हो लेकिन इसको एह इहर पक्षांतर करोगे तो वही बात हो जाएगी ठीक ना तो कोई बात नहीं है आप इसको भी लिख हो गये तब भी आगे है खल कर सकते हो लेकिन तो लिए 小時 एल-ब्र Pav माना जाता है नीचे दिख रहा है ना अभी चुंश दिख रहा है तो बस इसी को हल कर लेना समीकरण करना जानते ओं पिलोपन विधी कर लेना चाहे तो पर्थच्छ स्थापन विधी कर लेना पी और क्युक्त माननीगाल घ्लाइस्ट में रख देना अंसर हो गया केड़ वाला आज हम आपको पताएंगे तो second number को क्या कह रहा है ध्यान से समझना कह रहा है कि निम्न समीकरणों को रैखिक रूप में बेक्ट कीजिए और उनको हल कीजिए ये तो पहला वाला था साथियों ये पहला था ठीक है तो इसको तो आप कर लिए हो दूसरा वाले में एक कहानी है और वो कहानी क्या है उसे समीकरण में बनाना है मैं आपको दिखा रहा हूँ तो दूसरा question समझना क्या कह रहा है निम्न समस्याओं को रैखिक समीकरण के रूप में व्यक्ति कीजिए और उनके हल कीजिए समस्या क्या है सुनना रितू धारा के अनुकूल दो घंटे में 20 किलो मीटर तायर सकती है रितू एक लड़की है जो धारा के अनुकूल दो घंटे में 20 किलो मीटर तायर सकती है धारा मतलब जैसे ये नदी है इधर को बाह रही है ठीक ना धारा इधर को जा रही है तो जिस तरफ पानी बहरा जब वो उस तरफ को तैरती है तो क्या कर रही वो वो दो घंटे में 20 किलो मीटर तैर रही है क्योंकि पानी का बहाव भी साथ में जुड़ रहा है है ना उसके आगे क्या कहता है धारा के प्रतिकूल दो घंटे में सिर्फ 4 किलो मीटर तैर पा रही है मतलब जब वो धारा इधर को बह रही वो इधर को तैर रही है तो दो घंटे में सिर्फ 4 किलो मीटर तैर पा रही क्यों? क्योंकि पानी उसको ढखेल रहा उल्टा साइट को पीछे को आगे पू देखना क्या होता है करा उसकी इस्थिर जल में तैरने की चाल तथा धारा की चाल गयत कीजिए उसकी इस्थिर जल में तैरने की चाल यानि कि जब पानी रुख जाए ना बहे तब वो कितना किलो मीटर परति घंटे के हिसाब से तैर पाएगी और पानी कितना तेज़ बहरा है जो उसको रोंक ले रहा है यह दोनों चीज़ निकालना है तो चलिए इसका सलूसन हम लोग लिखते हैं चलो जल्दी से नोट करो पटापट लिखिए इंगलिस में बोलें कि हिंदी में जो कहो आप लोग वही बोलें इंगलिस में लिखोगे तो लिखोगे let the speed of Ritu in still water and the speed of stream VX km प्रतिघंटे and Y km प्रतिघंटे हिंदी में लिखोगे तो कुछ ऐसे लिखोगे माना रितु की इस्थिर जल में तायरने की चाल X km प्रतिघंटे और धारा की चाल Y km प्रतिघंटे है नोट कर लो एक बार फिर से बोल रहा हूँ सबसे पहले लिखोगे माना रितु की इस्थिर जल में तायरने की चाल और धारा की चाल करमसा X km प्रतिघंटे और Y km प्रतिघंटे है यह तो आपने मान लिया आप लिखिए आप धे आते समय चाल के बारे में बात करते हैं लिखिए आप mist क्रीमिंग मतलब जानते है आजए प्रतिगल मतलब और जो इस के लिए suitable है जिधर को वो तयर रही उधर को ही तअरे तो इसे अनॉकूल बोलेंगे और अगर उसका उल्टा है तो फ्रतिगल प्रےकुल है लिख़िये रितु की टैर्ने की चाल कि रितो की टैर्ने की चाल कितने होगी टैरने की जाल उसकी अ लिखो धारा के P09 शिखे अनुकूल पहले परति कूल लिख भारा के परति कूल देखो मतलब समझना तो धारा के परति कूल देखिए सात्यों जैसे अगर मानलो आप एक चाज देखे होंगे एक्सिडेंट अग्सार प्रोड Dalos पसका सभाण किलर ये很好 लेकिन अगर कोई गाड़ी आ गया के जाती पीछे से कोई ठोक देता है तो उतना बड़ा हाथसा नहीं होता है क्यूं बुरा हाथसा होगा मतलब समझ रहे हो ना कि 110 km पर दिघंटे की ताकत जो इसमें मतलब लग्यार ही जिसी स्पीर से भाग रही है उधर से भी आएगी तो ज्यादा भयानक हाथसा होता इस वजासे और अगर ये आगे पीछे होती एक दूसरे के एक दूसरे से आगे पीछे हो तो बहे जाएगा पानी के साथ वैसे अगर रितू ना भी तैरे तब भी वह थोड़ा तो बहेगी ही लेकिन अगर वह तैरेगी तो बहेगी बात समझ रहे हो ना लेकिन धारा के प्रतिकूल प्रतिकूल का मतलब पानी उधर को बहे रहा है और आप इधर को तैरोगे तो क् कितना भी चोर लगाओगे धीम ही तैयर पाओगे तो पहले धारा के प्रतिकुल क्या होगा हमने माना है कि रितु की स्थिर जल में 40 km प्रतिगंते और धारा की चाल y km प्रति घंटे तो यानि कि इस में से उसकी जो भी ताकत लगाएगी जोर लगाएगी उसमें से धारा की चाल घट जाएगी मतलब वो घटा दिया जाएगा कैने का मतलब अगर रितू 100 km पर दिगंटे की चाल से तैर रही है और धारा की चाल 40 km पर दिगंटे है तो वो 40 उसमें से घट जाएगा रितू सिर्फ 60 किलो मीटर पर दिघंटे की चाल से ही तैर पाएगी यह मैं आपको एक बता रहा हूं मानने के लिए बाकी इतना तेज कोई नहीं तैरता है अब आगे क्या लिखेंगे दारा के अनुकूल दारा के अनुकूल चाल अनुकूल करेंगे जिधर को पानी वह रहा उधर को ऐगाय एक SPLUS Y किलो मीटर पर दिघंटे इसमें भी कर लो किलो मीटर परति घंटे आगे लिखें एकाटिन कूत्म करेंगे लेकिन पहले इसको कर लो तो यह 2i-20 बराबर 0 इक ऐसा नमबर हो गया फाज्ट इसको नोट कर लो फटाफट फटाफट कर लो आगे चलते हैं फिर आगला लिखिये इतना हो गया ना चालो जल्दी करो फटाफट आगे क्या है कह रहा कि धारा कि यह अनुकूल वाला हो गया अब प्रतिकूल वाला क्या होगा इसी की नीचे करना भीना कुछ लिखे एक्स माइनस वाई और क्या कह रहा था कह रहा था कि दो घंटे में यह सिर्फ चार ही किलोमीटर तायर पाती है कितना तायरती है चार किलोमीटर तो 2x-2y-4 बराबर 0 समीकरण नमबर 2 हो गय एडिंग दाइक क्वेशन 1 & 2 दोनों समीकरणों को जोड लेते हैं पहले नीचे तक लगाना फिर उपर नहीं लिख पाये हो तो थोड़ा सा वीडियो को रोग करके लिख लेना ओके चालिए बहुत अच्छे बेरी गुड लगे रहो लगे रहो समीकरण एक और दो को जोड 4 का बराबर 0 जोड़ों के दोनों तो यह हो जाएगा चार एकस यह कट जाएगा चिन को इनी बदलेगा माइनस का 24 बराबर जीड़ो ध्यान देना इतना करने के बाद उस साइड में चलते हैं हम सब टाइम बहुत कम है साथियो एकस कमान निकालोगे यहां से तो 4 एकस बराबर 24 एकस बराबर 24 बटा 4 एकस बराबर 6 देखो चार दोनों तरफ लिखा जाता है हरान मत हो न एकस कमान आ गया अब एकस कमान रख दो समीकरण एक में यह उसके आगे वाले इस्टप में करना उधर साइड वाला ठीक ना एकस कमान समीकरण एक में रखने पार तो चलो रख दो फटाफट जटा जट रख दो एकस कमान समीकरण एक क्या है है 2x प्लस 2i-20 बराबर 0 यहां से निकालोगे तो आई एक्वल चार आएगा अब लिख लो नीचे आता है रितु की इस्थिर जल में चाल बराबर 6 km पर दिघंटे और धारा की चाल 4 km पर दिघंटे मतलब पानी अगर रुका रहेगा तो रितु 6 km पर दिघंटे तैर सकती है और पानी जो बह रहा था वो 4 km पर दिघंटे की चाल से बह रहा था कच्छा 10 के NCRT मैथ एक्सरसाइज 4.1 और इसमें हम देखेंगे कुश्चन नंबर 5 से चलिए सुरू करते हैं कहरा कि जाँच कीजिए क्या निम्न दिघंट समीकरण है मतलब इसको जाँचना है परकना है जैसे आपने सुना होगा CBI जाँच होती है कि बताओ ये भईया इससे से कांड हुआ था कि नहीं हुआ था तो जाँच में जो निकलता वही माना जाता है उसी तरह का ये अच्छा ठीक है मैं आपसे बोलूं कि आप जाच करिये मैं इनसान हूं कि नहीं अब आप लोग कहेंगे यह इनसान तो है इसमें कौन सी जाच करना है लेकिन आपने किस आधार पर कहा कि मैं इनसान हूं उसका कोई एक मतलब सिस्टम होता है ना जैसे अगर मैं आपसे पूछ हूं कि यह बताएं यह एक मिनिट मैं आपको दिखा रहा हूं हाँ चलो staatiatyem यह यह जाच कि नहीं दहां से समझना यह कभी नहीं बूलोगे यह जाचसमा है कि नहीं आप आप इसको समझ गए कि यह जाच किया तो स्थाहीं कि चौशा में डृव और ढूदी कि और पीसे मरेब को द्रफाह स्थाइव आजेख लिए गया गया कि इसमें दोड़ाऌ भी होता है यह दोनों लगे हो यह दीए क्यों अबने दन्स द्रफों में और अगर मैं आपको बमुंद स्थाहें कि यह कुछ नहीं न तो आपको दिमाग में आ गया होगा कि वो चस्मा था वो चस्मे जैसे था क्योंकि चस्मे की कोई खासियत होता उसका कोई परगुण होता है ये क्या है एक पैन है पैन की क्या क्वाल्टी होती क्या गुण होता है क्योंकि हर एक पैन में लग भग एक कैप होती है फिर भी उसमें एक एक बंश होता है इसका एक रूप सो रूप होता है अगर उस रूप सो रूप का यह है तो यह दूई गहाद समी करण नहीं है धेखो कैसे साथियों हां साथियों इसका जो standard formula होता है मानक जिसके आधार पे इसकी तुलना करते हैं वो होता है मैं किस रूप में दिखाऊंग आपको पूरा full रूप में ना लिखो ax square plus vx plus c equal 0 ये इसका मानक रूप है standard form अगर इसके रूप का कोई भी समीकरण दिया है तो वो दिखाऊंग समीकरण होता है ने था नहीं होता है इसमें समझो थोड़ा मोटी मोटी बात जहां a b c a kama v kama c आचर पद है क्या है आचर पद है अब चार आचर के बारे में मैं पिछली कलास में पढ़ा चुका हूँ जो भी मतलब लेटर होते हैं इसे लेके जड़ तक सभी चर कहलाते है यानि वरियेबल कहलाते हैं जो गिंती की संख्या होती ही सभी आचर कहलाती ह तो देखो अब यह तो आपके दिमाग में आ गया इसको कई नोट कर लो चुकि हम मिटा देंगे इसको फिर उसको हल करेंगे तब आप से पूछेंगे तो आपको बताना पड़ेगा देखिए कैसे दोस्तों एक्चुली होता क्या है कि जो भी क्वेसन दिया गया है यह दू दूहार आती है तो मुझ ढके हुए रहती तो आप लोग समझ नहीं बाते कौन है कैसे है मतलब समझ गए ना काफी समझदार हो गए आप लोग तो उसी तरह से इसका मुखवटा पहले हटाना है समझना है कि किस रूप का आता है देखो कैसे यह x प्लस 1 का होल स्कॉयर है और यह 2 इंटू x माइनस 1 है इसे हमें हल करना है हमने बच्चपन में पढ़ा था a प्लस b का होल स्कॉयर की सर्वसमिका पढ़ा था तो दोस्तों हम क्या करेंगे इसमें सर्वसमिका लगा देंगे तो यह क्या बन जाएगा x का square plus मतलब a का square हो गया plus b का square यह निकी 1 का square plus 2ab 2a और b हो गया a की जगा पर x b की जगा पर 1 ये तना खतम हो गया ये हो गया इधर side का अब इधर आओ 2 का x में multiple करो तो 2x minus x हो जाएगा साथी होगा क्या समझने की कोशिश करना ये x का square और ये plus 1 और ये 2x है देखो multiple होगा सब 2x आएगा इधर का 2x है यार इधर आएगा तो minus में हो जाएगा तो एक परकार से 2x 2x जो है ये हो जाएगा खतम खतम हो जाएगा तो बचेगा क्या ये बेचार अच्छे जो है इधर केले बच रहा है यक्स का square अब ये plus का 1 इधर से ये 6 इधर आजाएगा तो ये भईया इधर minus में था इधर आया चिन्ना बदल गया तो कुल मिला करके यक्स का square धन 7 बराबर 0 आ गया अगर हम तूलना करें इस से किसकी दुगाद समीकरण के मुख है जो उसका देता हूँ देखो AX square धन BX धन C बराबर 0 इसके रूप का आना चाहिए रूप का मतलब जानता हो इसके structure का जैसे इसके नीचे इसके लाके लिखो इसे भईया X का square प्लस ये 7 बराबर 0 थेहान दीजिए पहला वाला तो बराबर है ठीक है मालो यहां पर अचरपद कोई भी 1 हो जाता चलो ठीक है पहला वाला X का square X का square के रूप का है BX BX मतलब कोई अचरपद हो और एक चरपद भी होना चाहिए तो यह यह आला पद तो यहां सीधा फीधा गायब है C मतलब साथ है चलो constant है ना हो उसकी जगा पर लेकिन यह जो है पूरा पूरा इसमें से गायब है इसमें है ही नहीं जैसे कोई एक इनसान लाकर के मतलब खड़ा करो जिसके हाथ ना हो ना उसके हाथ वाली जगा हो कहीं पर तो आप कहोगे इनसान नहीं राचा साहिए मतलब कटा ना हो हाथ है नहीं उसके हाथ वाली जगा हो ना उसका structure कुछ ऐसा हो कि उसके हाथ हो ही ना तो आप कहोगे इनसान नहीं है ना उसी तरह से यह दूइगा समय करन नहीं है इसके बाद अगर हम बढ़ें जो अगला इसमें का पहला question का second part है उसको देख लो लेकिन इसे आप कुछ second है आपके पास इसे जल्दी से note कर लीजिए या फिर स्क्रीन साट ले लीजिए बहुत जल्दी करिए तब हम आगे बढ़ते हैं फटा फट करिए बहुत देर हो रही समय class recording का time आपका वही रात में ही मिलता है रात के एक बजे इसलिए थोड़ा डिस्टरब भी हो जाता है कभी-कभी चलिए मैं नहीं मिटाओंगा पूरा परिसान मत हो ये लिखते रहिए अराम-अराम से दो चार दिन में लिख लीजिए गा चलिए मिश्टर अगर इसको देखा जाए ध्यान से तो क्या होगा इसको भी वैसे ही सब कुछ करना है ये x का square, minus का 2x और equal, ये minus का 2 जो है उससे अंदर में multiple कर दो sum में, तो यार ये minus का 6 हो जाएगा और ये plus का 2x हो जाएगा अब अगर आप ध्यान दोगे यहाँ पर, तो भाईया क्या होगा ये x का square, minus, देखो ये minus का 2x है इधर से जब ये 2x इधर आएगा तो ये भी minus में हो जाएगा चुकि उधर plus में है, तो minus 2x में minus 2x 8 होगा तो minus 4x हो जाएगा, ये plus 6 है, उधर minus 6 बचेगा simple सी बात है, आप basic concept तो जानते हो, तो ये इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, plus का 6 हो जाएगा, equal 0 यानि ये दुईगाद समीकरण है, क्यों है, देखो इसके मानक समीकरण से तुलना कर दो, इतना आया न, अब लिखो दुईगाद समीकरण, दुईगाद समीकरण के मानक रूप से तुलना करने पर, दुईगाद समीकरण के मानक रूप से तुलना करने पर, चलो लिखो ax square, ये minus का 4x और plus का 6 बराबर 0, ये मानक रूप है, ओ, आदा तो पहले हम मानक रूप लिखेंगे यह BX रहेगा और यह C रहेगा ठीक है अब समीकरण हमारा जुआ है इसके नीचे लिखो X स्कॉर माइनस 4X प्लस 6 बराबर 0 देखो यह सेम टू सेम उसी के स्ट्रेक्चर का रहा है ऐसे ही आ रहा है मतलब यह दूइगात समीकरण है देखो इस्ट्रेक्चर का मतलब समझो थोड़ा सा साथियों कहने का यह मतलब है कि इसमें देखो AX स्कॉर है ना मतलब A क्या है एक अचरपद है इसमें भी अचरपद है इस पर 1 है मान लो और X स्कॉर हो गया माइनस का माइनस है मतलब यह माइनस प्लस कुछ भी हो सकता है जरूरी नहीं कि माइनस ही रहे मतलब लेकिन वैसा होना चाहिए ठीक है फिर BX B की जगा आप देखो 4 है इसमें constant है X की जगा पर X है प्लस C C मतलब वो constant उसके रूप का है यह क्या दुगात समिकरण है जबकि यह उसके रूप का नहीं था देखो इसमें बीच वाला पद गायब हो गया था इस तरह से आप इसमें जो भी दिये गए हैं सभी का टेस्ट कर लेंगे जो भी उस रूप के आएंगे वह दुगात समिकरण होंगे नहीं होंगे चलिए आगे बढ़ते हैं इस्टुडेंट्स अगला पार्ट इसमें का देखो तीसरा पार्ट क्या कहता है यह पूछ रहा कि क्या यह दुगात समिकरण है की नहीं है कुश्चन नमबर फास्ट का तीसरा पार्ट है एक सरसाई यह 4.1 कलाश 10th NCRT Math दोस्तों अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन आन करें और अगर आप इसे PBR स्टेडी अप में देख रहें तो नोट सबसे बनाएं और इमानदारी से देखें चलिए यह एक पद दिया हों इसे बता दे रहां पहले यक्स लेंगे यक्स से इसमने दोनों में गुड़ा करेंगे तो यक्स का मैं मैं करो गश्तों यहिक्स ड़ाएगास कया है x का multiple, प्लस 1 में करोगे तो ये+, ये, x हो जायाग कितना हो गया अब माइनस 2 लेकर 105 क veo माइनस 2 का x में multiple करोगे तो माइनस 2 x अब माइनस 2 का plus 1 में करोगे तो माइनस 2 को सा οποία jadi multiple हो गया, ये बोनों का हो गया इतना पूरे काएक में अब इधर आजाओ बराबर करकी X का X में multiple करो X का square X का 3 में करो तो धन ये 3X अगर आपको ये नहीं आता basic गुड़ा कैसे करें तो comment करके बताना अभी आपको number दिखाएंगे लाइश्ट में उस पे संपर करना आपको अलग से सिखाया जाएगा ये हो गया अब X का गुड़ा 3 में करो गया तो ये धन मैंने बता दिया इतना तो हो गया धन 3X आप साथियों minus 3 वो जो एक है न minus 1 इसका गुड़ा इन दोनों में करेंगे पहले हमने X पकड़ा इकस से इन दोनों में गुड़ा कर दिया मतलब X में और 3 में अब हम minus 1 लेंगे और इससे इन दोनों में गुड़ा कर देंगे ध्यान से देखो minus 1 का X में करोगे तो दोस्तों ये minus और plus का multiple minus और ये X हो जाएगा और minus इसका जब होगा तो ये 3 हो जाएगा बस यही हल करना है जो भी है आप हल कर लो देखो क्या आता है अगर आप ध्यान से देखो तो ये चिन जो है minus है plus है न उधर क्या है X minus में है चलो मैं एक तरफ करके दिखा देता हूँ आपको ये X का square है साथियों एक बार मैं question मिला लेता हूँ आप लोग मिला लो कि कहीं कुछ अलग तो नहीं दिया है X minus 2 X plus 1 X minus 2 X plus 1 और X minus 1 X plus 3 ठीक है question सही दिया है चलो अब दोस्तों इसके जैसे जो पद है उसे इकठा करो X का square है न इधर ले आओ तो माइनस में हो जाएगा अब कोई X square है कहीं? नहीं है अब इन सब को देखो minus का X और ये ये plus का X था न और ये minus का 2 X और कोई X वाला है? हाँ ये 3 X है plus में इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा ये plus में X है इधर minus में इधर आएगा तो plus में देखो समझने की कोशिश करो ये हो गया कहानी एक को लगा दो ये minus का 3 इधर बचे रहा है ये धन का जो 2 है ना minus का उदर जाएगा तो plus का हो जाएगा चिन बदल जाता है बराबर के दूसरे फाइट जाने पर साथिन ये plus माइनस घतम हो जाएगे गट पिट के minus माइनस या plus plus जुड़ते हैं तो ये x ये x में जुड़ेगा तो क्या हो जाएगा 2x समझने की कोशिश करो x से x में जुड़ेगा तो 2x हो जाएगा और ये minus minus 2 न जुड़ेगा तो फाइनल में ये हो जाएगा कितना देख लो 2x माइनस ये 3 दो 5x और बराबर क्या बचेगा ये minus फ्लस घड़ जाएगा minus का 1 लाश्ट में आप इसे देखोगे तो minus 3x बराबर 1 बचेगा x का यहाँ से मान आगया 1 बटा मतलब minus 1 बटा 3 यहाँ आपको कुछ पल ले पड़ा x equal minus 1 अपान 3 आगया आपके समझ में आगया होगा कि यहाँ तो समीकरण बने नहीं रहा यार तो यह कौन सा दुईघाद समीकरण है इसका मतलब यह दुईघाद समीकरण नहीं है चुकि यहाँ तो x का मान आ जा रहा है यहाँ पर कोई समीकरण बनी नहीं रहा है तो लिख लो यह भी दुईघाद समीकरण नहीं है ठीक है नीचे एक लाइन लिखना दुगाद समीकरण के मानक समीकरण x square e x square plus 2x प्लस देखो लिख के दिखा देता हूँ पहले इतना आ जाएगा फिर क्या लिखोगे लिखो दुगाद के मानक समीकरण e x square धन b x धन c बराबर 0 से तुलना करने पर minus या plus दोनों में से कुछ भी कर सकते हो इसका मानक समीकरण वो उसी रूप का ही होता है कितना लिख लिख लिखो आगे लिखो ये हो गया मानक रूप लिख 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 लिखो दुगाद समीकरण के मानक रूप x square धन b x धन c बराबर 0 से तुलना करने पर नीचे लाके इसको लिखो यक्स बराबर 3 minus वो एक बटा 3 जो भी आया है नीचे लिखो इसके नीचे लिखो चूकि यह दिये गए दुगाद समीकरण के मानक रूप के परकार का या फिर के रूप का नहीं है अताहा ये दिया गया जो भी मतलब समीकरण है वो दुगाद समीकरण नहीं है मतलब एक प्रकार से समीकरण तो है जो दिया गया उपर equation है लेकिन ये दुगाद समीकरण नहीं है ये सरल समीकरण हो सकता है लेकिन कुछ भी हो लेकिन दुगाद नहीं है तो इस्टुडेंट आप सभी इसको नोट कर लो जल्दी से यह कुईस्चन आपके लिए हैं घर से करना इनको होमोर्क है यह फॉर फाइफ सिक्स सेवन एड तक हमने चार बता दिये और चार पांच आपको दिये आप इनको घर से करना अगर यह दुगात समीकरन के मानक प्रसन का कुष्चा नमबर सिकेंड और प्रस्णा वाली 4.1 यह क्लास बहुत ही ध्यान से देखना इमांदारी से देखना और बड़े प्यार से देखना बड़ी मज़दार क्लास होगी उसके पहले आपके लिए चंद लाइन है ना फिसलो इस उमीद में कि कोई तुम्हें उठा लेगा ना फिसलो इस उमीद में कि कोई तुम्हें उठा लेगा ना डूबो दरिया में कि कोई तुम्हें बचा लेगा सोचकर ना डूबो दरिया में कि कोई तुम्हें बचा लेगा यह दुनिया तो एक अड़ा है तमास बीनों का मेरे यार देखेगा कोई तुम्ह मुसीबत में, तो हर कोई मजा लेगा इसलिए अभी टाइम है क्लास टेंथ में पहुँचे हो, तो इमानदारी से पढ़ लो, जिससे की मुसीबत में न दिखो और कोई मजा न ले भाए नहीं तो फिर अभी अगर मजा ले लिये, तो जिंदगी पर सजा मिलती रहेगी इसलिए इमानदारी से पढ़ना क्लास पूरा देखना कुईस्टिन बहुत आसान एक दम हलुआ है कह रहा है निमनी इस्तितियों को द्विघाज समीकरण के रूप में लिखिए मतलब इसको हल नहीं करना सिर्फ समीकरण बना देना बाकी का काम और लोग घ्रण के क्या कहता है चली देखते हैं एक अयताकार भूखंड का। छेट्र पान्च सो अथाइस मीटर है छेटर नहीं छेट्रफखल ठीक शेट्रफल मीज़ इरिया एक आताकार का मतलब यह होता है عयत कि आकार का है किसी भूमी का टुकड़ा जैसे प्लाट मान लो आपने देखा होगा ना कहते हैं हमारे अंकल जी प्लाटिंग करते हैं प्रपोर्टी डीलर है तो यही प्राल प्लाट आयताकार है उसका छेत्रपल 528 मीटर स्कॉयर है कह रहा है कि छेत्र की जो लंबाई है वो चौड़ाई क दोगुने से एक अधिक है छेत्र की लंबाई चौड़ाई के दोगुने से एक अधिक है मतलब लंबाई जो है चौड़ाई से दोगुनी है अगर चौड़ाई 2 मीटर है तो लंबाई दू दूना 4 मीटर है धने 5 मीटर है क्योंकि कह रहा है एक और अधिक है ना बस इसी का समी करण बनाना यार बाबू बहुत ही आसान एकदम मज़ेदार है कैसे देखो आप यह बताओ पहले कमेंट करके बताओ जल्दी से कि पहले लंबाई मानेगी की चौड़ाई जल्दी बोलो मैं किसी का नाम नहीं लूगा अज सुनील जी देख रहा हूं मैं आपको नाम नहीं बोलने वाला हूं क्योंकि बहुत ज्याधा टाइम लग जाता है बस होगया चलो तो आपको बात बता दे अगर आपसे बोलें कि मोहन foreign सोहन से 3 साल बड़ा है तो अगर हम आपसे पूछें कि बच्चा मोहन की आयों कितना है तो कैसे जानोंगे पहले सोहन की आयों आनी चाहिए ना तभी तो मोहन को बताएंगे क्योंकि जो मोहन सोहन से तीन साल बड़ा है तो अगर सोहन छे साल का है तो मोहन कितने साल का होगा सिंपल सी बात है उससे तीन साल बढ़ा है कि से सोहन से अगर सोहन छे का है तो मोहन छे तिन्नों का हो जाएगा तो इसमें क्या मान होगे माना जल्दी लिखो फटा-फट माना आयताकार भुखंड का की माना आयताकार आयताकार भुखंड की चोड़ाई बराबर यक्स मीटर क इसलिए बच्चा देखो जब उखंड की चोड़ाई एक्स मीटर हो गई तो इसलिए जो लंबाई होगी क्या होगी दो एक्स प्लास वन मीटर अब आपके मन में आ रहा होगा यह कैसे हो बगवान देखो कहरा जो लंबाई है वह चोड़ाई के दो गुने से एक अधिक है तो बच्चा लोग नीचे दिख रहा है कि नहीं पहले यह बताओ नीचे दिख रहा है ना अब लिखो आयताकार भूखंड का छेत्रफल आयताकार यहां लिखो मैं लिखूंगा नहीं आयताकार भूखंड का छेत्रफल बराबर लिखो इसको कापी में आयताकार भूखंड का खेत्रफल बराबर किता दिया है पांच सो अठाइस मीटर स्कॉयर लेकिन सब को हिंदी में लिख लो तो जादा अच्छा लगे का बच चाहिए यह लो मीटर स्कॉयर ओके 528 में इसकॉयर आगया उत्तर आपके सामने आगया फटा फट देखो कैसे अब हम उपर करेंगे प्रस्ना अनुसार कोईश्चन मिटाएंगे जल्दी वीडियो रॉंक लो तुरंद देखो अब हम करेंगे प्रस्ना अनुसार प्रस्ना अनुसार आयताकार भूखंड का जो छेत्रफल है वो कितना है आयताकार आप लिख लेना आयताकार भूखंड का छेत्रफल बरावर कितना है 528 यह मेटर स्कुएर दिया गया है तो एक मिनट रुखो एक मिनट यहाँ पे आप ऐसे लिखोगे इसको नहीं लिखोगे यहाँ पे लिखो आयताकार आयताकार भूखंड का छेत्रफल बराबर आयत की लंबाई आयत नहीं के लिखाई लिखे लिखाई बिख़े लिए इतना नहीं है अब आगे चलो आगेश इतना हो गया है अब देखो आजाकर भूखंड का छेतरफल चुकि हमें दिया है 528 मीटर स्कॉयर तो आप इधर लिखोगे 528 अब मीटर स्कॉयर हर जगा मदली को लाश्ट में लिख देना लंबाई कितना है बच्चा लोग देखो 2x प्लस 1 इंटू चौडाई कितना है यक्स चुकि हमने माना था बस यही हल करना पूरी कहानी इतने में ही है यह 528 हो जाएगा गुडा करोगे 2x का स्कॉयर प्लस 1 हो जाएगा अगर आप लोगों को यह नहीं समझ में आ रहा तो 0 लेबल देखो यह कैसे हो रहा है चुकि यहां पर यह नहीं बता जाता है ठीक है 2x का मल्टीपल एक समय हुआ तो 2x स्कॉयर हुआ और x का 1 में हुआ तो यक्स हो गया इस तरह से इधर आएगा यह बच्चा लोग तो 2x का स्कॉयर प्लस यक्स माइनस 528 बराबर 0 आएगा और यहीं समय करण हमें लिखना था कैसे किया हमने इसको पूरा इधर ले आया और उसको उधर ले जाओगे हिसाब किताब कर ले न 10th में पहुँचे उजना तो आता ही है नहीं आ रहा होगा तो कमेंट करके बता देना कि मुझे नहीं आ रहा ठीक है और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन अन करिए जिसे कि आप इस तरह से पढ़ सकें बहुच जल्दी करें कुईशन नमबर दूसरे की तरफ आगे बढ़ते हैं एकसरसाइज 4.1 आप जान रहे हो क्लाइफ 10 की NCRT Mathematics से बच्चा यह कह रहा है कि दो कर्मागत धनात्माग पुड़ांकों का गुड़नफल X प्लस ना गुड़नफल 306 है हमें पुड़ांकों को ग्याद करना है तो एक्चुली यहां पुड़ांक नहीं ग्याद करना है तो आप लिखो क्या लिखोगे देखो यहाँ पे अगर आप ध्यान दो तो जो मुखे बात है वो क्या है पुड़ांक धनात्माग पुड़ांक जैसे अगर एक मान लो हमने ले लिया एक पुड़ांक 1 है तो अगला धनात्माग पुड़ांक क्या होगा 2 होगा अगला धनात्मक पुढांग 3 होगा लेकिन यह तो भया चरपद हैं लेकिन अगर हम यक्स ले लिए तो अगला धनात्मक पुढांग x प्लस 1 होगा कैसे देखो अगर यक्स की जगा पे हम 1 मान ले यक्स की जगा पे 1 मान ले तो अगला धनात्मक पुढांक देखो 2 आ रहा है न अगर हम यक्स की जगा पे यहाँ पे देखो 2 मान ले तो अगला धनात्मक पुढांक 3 आएगा न बोलो आएगा न इसका मतलब ठीक है न अगर कर्मागत धनात्मक पुणांक मानना है तो पहले एक्स मानना पहले को दूसरे को एक्स प्लस वन मतलब एक एक के अंतराल पे मानना एक बात और यहीं बता दूँ अगर दो कर्मागत सम धनात्मक पुडांक मानना है या भी सम मानना है तो एक एक छोड़ के मानना पहला एक्स दूसरा एक्स प्लस टू तीसरा एक्स प्लस फोर ऐसे मानना दो दो कंत्राल होगा ठीक है चलो माना पहला कर्मागत धनात्मक पुडांक बराबर यक्स फिर आगे लिखोगे दूसरा कर्मागत धनात्मक पुडांक इक्वल एक्स प्लस वन कह रहा है कि इनका गुडनफल 306 है तो बच्चा लोग आप एक काम करो यहाँ पर लिख दो प्रस्वना अनुसार इकार्डिंग टूदा कुइस्चन इनका गुडनफल 306 है मतलब यक्स इन्टू यक्स प्लस वन का जो गुडनफल है वो कितना आता है 306 आता है बस इसी का समीकरण बनाना था बना दो प्यार से बड़े अराम से आ गया जल्दी से हो गई बात खतम गुडा कर लो एक्स का इस्क्वाइर हो जाएगा एक्स का वन में हो गा तो एक्स हो जाएगा बराबर 306 हो जाएगा इधर साइड में लिख दूँ फाइनल उत्तर ना देखो ये 306 उधर ले जाओ बस हो गया एक्स स्क्वाइर प्लस एक्स माइनस 306 ये हो गया आपका अंसर इसमें कोई लफड़ा नहीं होना चाहिए ना कितना आसान है बेरी सिंपल सायर जल्दी से लिख लो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से करिए और बेल आइकन अन करिए जिससे कि आप इस तरह से सारे वीडियो देख पाएं और हर एक पार्ट को हल कर पाएं आगे बढ़ते हैं अभी जाना मत अगला भी है देखो बच्चा आपकी तीफिरा पार्ट देखना है ठीक है बहुत ध्यान से देखना एकसरसाइज 4.1 कुश्चन नमबर सिकेंड का थार्ड पार्ट बहुत आसान कुश्चन है एकदम सिंपल सा है थोड़ा सा समझ लो बस ठंडे दिमाग से कहरा कि रोहन की मा उससे 26 वर्ष बड़ी है रोहन की मा देखो मा तो दुनिया में सबसे एक बड़ी अजूब और कीमती मतलब क्या बोलें जो भी यह सब कुश होती है तो मा तो हमेशा बच्चे से बड़ी ही होती है है ना रोहन की मा क्या है उससे 26 वर्ष बड़ी है उनकी आयू का जो गुड़नफल है अब से तीन वर्ष बाद 360 हो जाएगा यानि रोहन और रोहन की मा की आयू जो है उसका गुड़ा कर देंगे अगर मालो रोहन की मा की जो आयू है वो 40 वर्ष है रोहन की 25 वर्ष है ऐसे हो सकता ह कि नहीं हो सकता मालो 15 साल है उसका जो गुड़नफल कितना है 360 हो जाएगा तीन अर्स बाद लेकिन आज नहीं है फिर कह रहा कि हमें रोहन की वर्तमान आउग्यात करनी है एक्चुली जो कुष्चन है मुख्य ना हमें इसमें दुगात समीकरण बनाना है हाल नहीं करना है हमे आयो नहीं करनी है सिर्फ समीकरण बनाना है आप देख लो अगर आपके पास NCRT बुक है बच्चा तो NCRT बुक में क्या है ना exercise अगर आप देखो तो क्या है यह 4.1 में आप देखो कि कुष्चन नंबर यह जो है सिकेंड का ना थार्ट पार्ट है तो ध्यान से इसको बसनावली 14.1 में कुष्चन नंबर सिकेंड का थर्ड पार्ट है कह रहा है कि निमनिर्खी तिस्तितियों के आधार पर दुगात समीकरण का निरूपित कीजिए दुगात समीकरण बनाइए चलिए रोहन की मा उससे 26 वर्ष बड़ी है उनकी आयो का गुड़न फल अप से 3 26 वर्ष याद रखना कहरा कि रोहन की मा जो है रोहन से 26 वर्ष बड़ी है इसका मतलब इसकी मा की आयो कितनी ये भी नहीं पता है और उसकी कितनी ये भी नहीं पता है तो हम यहां लिखेंगे लिखो माना रोहन की वर्तमान आयो रोहन की वर्तमान आयो बराबर कितना हो जा थोड़ा सा दिमाक लगाओ, उसकी मां की आयू क्या होगी बोलो रोहन की मां boy की वर्तमान आयू बराबर क्या होगी उससे 26 वर्ष बड़ी मतलब बच्चा यह except plus 26 वर्ष हो-जाएगा बोलो हो जायगा की नहीं तभी होगी न भया यह समझो कि अगर रोहन पाँच साल का है तो उसकी माँ 31 साल की होगी ना भाई माँ तो बड़ी होगी ना यह हो गया इतनी कहानी आगे क्या कहता है अभी दने में बस नहीं हुआ अभी कह रहा कि अब उसे तीन साल बाद मतलब आज का तो छोड़ दो भाड में जा इससे कोई मतलब नहीं है अब तीन साल बाद देखो तीन साल बाद क्या होगा दोनों की आयू का गुड़नफल 360 हो जाएगा तो तीन साल तक रोहन आईसे तो नहीं रहेगा कि इतना बड़ा इतना बड़ा रहेगा तब तक इतना बड़ा होजाएगा और उसकी माह और बड़ी हो जाएगी है ना दोनों बड़े हो जाएगे तो क्या होगा आब नीचे लिखो तीन साल बाद रोहन की आयू बराबर जल्दी लिखो फटा फट तीन साल बाद देखो मैं लिखूंगा नहीं जाएका साधीयोग यही जाएगा है नहीं जी साधीयोग नहीं मतलब लड़की होती तो ऐसी लड़का 20 साल का होती है तो आप मत without any K coch समझना अपने को चलो आगे लिखते रहो बस अभी आप साधीयोग नहीं हो अगर 10 तो तीन साल बाद कितनी को हो जाया गर रोहन एक्स प्लस तीन और फिर निचे लिखो तीन साल बाद रोहन के मा की आयू बराबर यक्स प्लस चाब़िस प्लस तीन वर्श है ना बस हो गई पूरी कहानी खतम प्रसना अंसार लिख दो according to the question and you will get the complete solution जल्दी करो फट से बहुत जल्दी करो बहुत जल्दी करो बच्चा हाथ और दिमाग दोनों चलना चाहिए क्योंकि जिन्दगी की दवड में आ चुके और टंथ में हो तो देखो आगे जो कहरा प्रसना अंसार लिख देंगे according to the question दोनों की आयू का जो गुड़न फल है वो 360 हो जाएगा यह तो पुछ रहा है ना तो चलो बच्चा दोनों की आयू का गुड़न फल मतलब यह और यह तीन साल बाद वाला यह वर्तमान से कोई मतलब नहीं है सिर्फ तीन साल बाद वाला तो इनकी आयू का जो गुड़न फल है यानि यह किसका आयू है रोहन की मा की आयू है और रोहन की आयू तीन साल बाद एक्स प्लस तीन हुई थी इन दोनों का गुड़न फल कह रहा कि 360 हो जाएगा यही तो बोला था ना प्रस्न में देख लो एक बार है ना चलो अब क्या होगा बच्चा यह अब यही तो पूछ रहा था एक कुछ और पूछ रहा था देखो जल दी से यही था आप चलो गुड़न फल कर लो फट अफट तो बच्चा ये आप थोड़ा सा साल्व कर लो एक्स प्लस तीन ये देखो 26 में तीन जूड जायेगा तो एक्स प्लस जूड़ जायेगा बराबर तीन सो साथ कितना हो जायेगा थीन सो साथ वह गेट बंद कर लिए हां अगे चले अब देखो इधर इतना हो गया अब इनका गुड़ा करो multiple करो फटाफट चलो तेखो कैसे इनका दोनों का गुड़ा करो बच्चा पहले x को पकड़ के इसमें पूरे में गुड़ा कर दो तो x का गुड़ा x में करोगे तो मैंने basic मेहत में सिखाया x का square हो जाएगा बीच में plus फिर x का multiple 29 में करोगे 29 में करोगे तो 29 x हो जाएगा इतना हुआ तीन को पकड़ो इसमें पूरे में गुड़ा करो तो 3 का गुड़ा x में करोगे तो ये 3 x हो जाएगा और 3 का गुड़ा 29 में करोगे तो 31,87 हो जाएगा अगर ये calculation नहीं समझ में आ रहा तो अभी मैं लाश्ट में नमबर दिखाऊंगा नहीं उपर नमबर दिख रहा होगा उस पे संपर्क करना जीरो लेबल की मैथमेटिक्स देखना उसमें इस सब सिखा जाता कैसे आता है क्यों आता है यहाँ पे नहीं बताने का टाइम ठीक है बराबर जीरो ऐसा क्यों क्योंकि है क्योंकि हमें दुखाद समी करन बनाना है और राइट-हट साइड यानि किताहिन नपद जीरो करना है इसके बाद यह दोनों प्लस माइनस घड़ जाएंगे और फाइनल में आंसर ना हम ललकी पेंसे लिखेंगे कितना आएगा यक्स का स्क्वायर प्लस 32X माइनस 273 इक्वल 0 तो बच्चा लो घटा लो इसको घटा की बताना अगर कुछ गड़बड होगा तो 306 से 87 घटा लो घटाना बहुत आता आप लोगों को यह हो गया इसका फाइनल अंसर उसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो जल्दी से कर लें और बेल आइकन आन करें जिसे कि आप पढ़ सकें और सीख सकें और दूसरों को भी सीखा सकें इस वीडियो को अपने दोस्तों में सेयर करें जिससे कि वो भी पढ़ सकें कलास हर दिन सूबा चलती है आठ बजे से आठ बजे के बाद भी आप कभी भी देख सकते हो अगर चैनल सब्सक्राइब किये हो तो किसी परकार की साहता के लिए उपर नंबर दिया गया दो दो नंबर दिया गया है कोई वाटसप का नंबर और फोन का नंबर ने देता है यूटूब पे लेकिन हम आपसे डारेक्ट जुड़ते हैं आप नंबर ले लो फटा फट अगला कुश्चन देखो ध्यान से कह रहा है इसी में का अगला कुश्चन है एक्सरसाइज 4.1 का है बच्चा ये कुश्चन नंबर दूसरा का चौथा पार्ट और हां ये कलास आपके P.V.R.A. P.V.R.A. study class 9th and 10th पर complete चलती है आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें डिस्क्रेप्शन में देखो लिंक भी मिल जाएगी या फिर नीले कलर का ये लिखा होगा या फिर आप इसे YouTube पे सर्च कर लेना पूरा नाम लिख लो P.V.R.A. study class 9 ही लिखोगे तब भी मिल सकत है या फिर आइंड का चिन लगा के 10th भी लिख देना मिल जाएगा नहीं मिलेगा नंबर पर संपर्क करना चलो इस पर चलेगी अगली कलास अब ठीक है करा कि एक रिल गाड़ी 480 किलोमेटर की दूरी को एक समान चाल से नहीं करती है मतलब एक ट्रेन है मानलो आपके घर प स्पीड में जा रही है उसके बाद जो भी है फिर आगे कह रहा है कि यदि इसकी चाल आठ किलोमेटर प्रति घंटा कम होती मतलब जीतने में जा रही है उससे आठ किलोमेटर प्रति घंटे और कम होती तो दूरी को ताय करने में वह तीन घंटे और ज्यादा समय लेती तो वस्तों में चाल नहीं ग्यांत करनी हमें दुगात समिकरण बनाना है क्योंकि कुछिचन कि आकार्डिंग कह रहा है कि रूप में इस कहानी को निरूपित कीजिए देखो ने रेल गाड़ी की चाल निकालना थे तो हम जो लाश्ट में वही मानेंगे आप नीचे लिखो हल लि तो पहले से दी गई बच्चा हां दूरी बराबर दी गई है कितना चार सौ असी किलो मीटर अब हमें यहां से बहुत कुछ निकल जाएगा चूब कि दूरी चाल की कहानी बहुत बच्पन से हम पढ़े हैं यहां पे आप लिखो समय बराबर समय काहे निकाल रहें पता है क्यो क्यों जरूरी है क्योंकि जब अपने स्पीड में जाएगी जितने में जा रही है तो फिर कितना समय लगा रही पहले हमें यह पता होना चाहिए ना तभी तो हमें निकाल पाएंगे कि 8 km प्रती घंटे अगर चाल कम हो गई तो तीम घंटे कम समय लेगी यह कहानी बात में और चाल क्योंकि चाल बराबर होता है आप जानते हैं समय कहांटे में सेड़े लेकिन इनकी कहानी पर चलते हैं घंटे कम होती तो फिर और इसे नोट कर लो छापल शापलो मैं आगे लिखता हूँ क्योंकि मैं मिटाओंगा इसको ठीक है हमारे पास जगा कम है जल्दी लिख लो इतना लिख लो बच्चा फटा फट हो गया कि चलो जगा तो बहुत है मैं नीचे भी कुछ लिख देता हूँ लिखो नीचे लिखो जब रेल गाड़ी की जब रेल गाड़ी की चाल नीचे लिखो जब रेल गाड़ी की चाल आठ किलो मीटर प्रति घंटे कम हो जाती है तब नई चाल बराबर या फिर ये पूरी कहानी मत लिखो ऐसे लिख लो रेल गाड़ी की नई चाल बराबर जैसे आप समझो चाहे इतना लिख लो चाहे आप लिख लो पूरी कहानी लिख लो जब रेल गाड़ी की चाल आठ किलोमीटर प्रति घंटे कम हो जाती है तब नई चाल बराबर यक्स माइनस 8 किलोमीटर परतिगंटे ठीक इतना हो गया आगे चले बहुत अच्छे बेरी गुड आप क्या करोगे दूरी बराबर देखो बच्चा दूरी अभी भी वही है दूरी में कोई अंतर नहीं है दूरी वही है अब आप नया समय निकालोगे क्या करोगे नया समय निकालोगे वीडियो को पीछे करके लिखना अगर नहीं लिख पाए हो तो ठीक है वीडियो थोड़ा पीछे कर ले न लिख ले ना पूरी कहानी आप क्या करोगे आप निकालोगे समय तो समय बरावर फिर वही सूततर लगाओगे कौन आ जो अभी आप लगाए थे वही लगाओगे। समय बरावर क्या होगा?, दूरी बटे चाल ना बच्ष गीना तो दूरी बटे चाल मतलब three मतलब यक्स माईनस 8 यह हो गया नया समय इसे लिखलो समीकरंण चाहे 2 लिख लो समी करन एक बना था हमें याद है 4802 यहीं बना था ना यहीं बना था ना अब मैं कुश्चन मिटा ना दूं हां कुश्चन मिटा के उपर हल कर लेता हूं आप पीछे देखना इसके पहले जो हुआ उसको नोट करे हो तब समझ में आएगा नई लिखे और समझ में अब देखो प्रसना अनुसार क्या होता है जो आपकी अभी चाल आई थी पहले और जो बाद में दोनों को बराबर करोगी उस्वरी चाल नहीं समय तो पहले जो समय आया था वो कितना आया था बच्छा लोग 4802 यक्स गंटे ना उसके बाद प्रसना अनुसार क्या कह रहा यानि कि जो 4802 यक्स माइनस 8 का समय ले रही थी इससे 3 घंटे का और ज्यादा समय लेगी अब यह नई कहानी है इसकी ठीक इसी को हमें हल करके क्या करना है इसी को हमें हल करके समीकरण बना देना है चलो देखो यह होजाएगा 4802 यक्स यह पूरा उधर से इधर आ जायेगा तो माइनस का हो जाएगा 4802 यक्स माइनस 8 बराबर 3 इसका क्रास मल्टिपल करोगे बच्चा लोग तो यह हो जाएगा 4802 यक्स माइनस 8 का गुडा करोगे पूरे में 8 collect 444 चोंकर 32 छे and 38 इतना हो जाएगा क कि हमने 1 एक 480 में गुड़ाया एक्स का गुड़ा 488 में करो बच्छ लोगे बच्य लोग तो क्या हो जायगा यक्स का एक्स , 2 बराबर इस से रहें करें इस पर कोई फर्रक नहीं वाला है यह पलस में मैं यह माइनस में कट गए काम ke फिल्द चोटे हो गए at आगे क्या होगा इसके नीचे 1 लिख लो अब क्रास मल्टिपल होगा क्रास मल्टिपल होगा तो यह 3x का स्क्वाइर माइनस 3,824x बराबर क्या बचे गई है देखो ध्यान दो माइनस में है तो वो माइनस का माइनस ही रहेगा कि पलस हो जाएगा सोचो और बताओ यह माइनस में है अगर गुड़ा होगा तो यहाँ पलस ओलस का कोई कंडिशन नहीं हो माइनस में ही रहेगा 38,40 ठीक इतना बात समझ में आ रही न लेकिन आपको यहाँ पर कुछ चीजें में बड़ी अजीब सी लग रही होगी वो क्या है कि मैंने थोड़ा सा इसको साड़ करके उल्टा लिख दिया ना तो मैं जैसे वैसे ही लिख देता हूं इधर साइड में देखो आप लोग मतलब वही होगा माइनस का 338,40 और इक्वल अब यह माइनस 38,40 बराबर यह 3x का स्क्वायर माइनस यह 24x चाहे जितनी बलाइन बढ़ा लो समीकरन आ गया, समीकरन हो गया आपके सामने ठीक है आप क्या करोगे न बच्छा लोग इसमें देखो तीन से आप दोनों तरफ भाग दे दो चुकि यह 3 से कट जाएगा क्या होगा यह? यह 3 से कट जाएगा कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा? 3 से कट जाएगा न अब इसको सिर्फ साल्व कर लो बस देखो 3 से इसको काट दो 3 एक्कम 3, 3 से काट ओगे 8 8x न और इसको 3 से काट दो 3 एकम 3, 3 दून 6, 3 अठे 24, 0, 1260 आएगा, माइनस का, इसको सब को इधर ले आओगे, तो आपको मिलेगा, x का स्कॉायर, माइनस 8 का एक्स, क्यूं? 8x ये बचा था, x स्कॉायर ये बचा था, माइनस का ये 1280 बराबर 0, ये हो गया समीकरन, जो ये बनाने को बोल रहे थे, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ने किया, तो जरूर कर लेना, उपर नंबर दिया गया है, कोई परकार की, अगर आपको बताना है, कोई बात या कुछ भी पूछना है, तो आप उस पर संपर कर सकते हो, खिक है, आगे बढ़े, चलिए, देखिए, अब आग जलते हैं, निबेदन होगा, इस वीडियो को दोस्तों में जरूर सेर करना, अगर आप सेर करोगे, तो सारे वीडियो आपको यूटूब पर मिलेंगे, इसलिए खूब सेर करना और लाइक जरूर करना, ठीक है?